याद कीजिए कि आज से 30-40 साल पहले हमने क्या थायराइड की बीमारी का नाम सुना था या इस जैसी कई अन्य बीमारियों का नाम सुना था? जी नहीं, इससे पहले हमने बहुत सारे रोगों का नाम भी नहीं सुना था जिसे हम आज के ज़माने में सुन रहे हैं। इसका मतलब कुछ तो हुआ होगा जिससे हमारा थायराइड जो है वो बीमार हो गया। नमस्कार, मैं हूं ravi verma और आप मेरे साथ देख रहे हैं डिजीज़ फ्री और हेल्दी लाइफस्टाइल का चैनल Golden Health. तो आइए जान लेते हैं कि आखिर यह थायराइड डिजीज़ क्या है, क्योंकि सिर्फ थायराइड की बात करें तो वो कोई डिजीज़ नहीं होती, वो हमारे शरीर में गले के निचले हिस्से में पाई जाने वाली एंडोक्राइन ग्लैंड होती है जो दो तरह के हार्मोन बनाती है। एक हार्मोन का नाम होता है टी थ्री और दूसरे का नाम होता है टी फोर। थायराइड ग्लैंड का आकार कुछ कुछ तितली जैसा या अखरोट जैसा होता है। इसके अलावा हमारे शरीर में एक और एंडोक्राइन ग्लैंड होती है, पिट्यूटरी ग्लैंड। ये पिट्यूटरी ग्लैंड जो है वो टी एस एच नाम का हार्मोन बनाती है, जो ये टी थ्री और टी फोर को कंट्रोल करके हमारे शरीर के बेसल मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। जब हम थायराइड का ब्लड टेस्ट कराते हैं तो इसी टी थ्री, टी फोर और टी एस एच के लेवल का टेस्ट होता है। जब हमारे शरीर में थायराइड का हार्मोन बनने का टी थ्री, टी फोर का बैलेंस बिगड़ जाता है तो उस वक्त हमें दो प्रकार के थायराइड की बीमारी हो सकती है। पहला होता है hypothyroidism, जिसमें टी थ्री और टी फोर जो होते हैं उनका लेवल कम हो जाता है और टी एस एच का लेवल बढ़ जाता है। hypothyroidism की बीमारी ही ज़्यादातर लोगों में पाई जाती है और महिलाएं इसका ज़्यादा शिकार होती हैं। इसी तरह से अगर हम हाइपरथायराइड की बात करें तो इसमें टी थ्री और टी फोर का लेवल जो है वो बढ़ जाता है और टी एस एच का लेवल जो है वो घट जाता है, जिसके कारण हाइपरथायराइडिज्म होता है। आइए अब जानते हैं कि hypothyroidism के लक्षण क्या होते हैं। तो अगर अकारण आपका वज़न बढ़ने या घटने लगे, भूख आपकी कम हो जाए, बाल आपके झड़ने लगे, शरीर में आलस्य रहने लगे, वॉर्न आउट फीलिंग होने लगे, आपको थकान रहने लगे अगर आपको, तो आपको थायराइड का टेस्ट करा लेना चाहिए। इसी तरह हाइपरथायराइडिज्म में पेशेंट को भूख बहुत ज़्यादा लगने लगती है, लेकिन उसका वज़न घटने लगता है, उसे गर्मी बहुत लगती है, पसीना निकलने लगता है। इसके अलावा पल्पिटेशन यानी धड़कन हृदय की असामान्य हो जाती है, बाल भी झड़ने लगते हैं। अगर ऐसे कोई भी लक्षण आपको हो रहे हों तो भी आपको थायराइड का टेस्ट करा लेना चाहिए। अब बात करते हैं थायराइड के ट्रीटमेंट या क्योर की।
तो अगर हम एलोपैथी की बात करें तो इसकी जो दवाइयाँ हैं वह आपको जीवन भर खानी पड़ती हैं, क्योंकि यह थायराइड के डिजीज़ के को ट्रीट करती है, मतलब उसके लक्षणों को उसी समय कम करती है, लेकिन इस डिजीज़ को वो रिवर्स या क्योर नहीं करती। तो आप पूछेंगे कि क्या diet थेरेपी से और नेचुरोपैथी से इसका इलाज या इसे रिवर्स किया जाना संभव है? जी हाँ, बिल्कुल संभव है, क्योंकि जैसा आप जानते हैं कि यह एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है। अब मेटाबॉलिज्म का कंट्रोलर शरीर में कौन होता है? वो होता है हमारा लीवर। तो यानी अगर हम लीवर को बिल्कुल ठीक रखें, अपने मेटाबॉलिज्म को एकदम ठीक रखें, तो थायराइड रिवर्सल की तरफ हम चल सकते हैं। तो अब बात करते हैं थायराइड डिजीज़ के रिवर्सल की, कि कैसे हम नेचुरोपैथी से, कैसे हम diet थेरेपी से इस डिजीज़ को रिवर्स कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमारे शरीर के हार्मोन चक्र का बैलेंस करना, और इसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हम सुबह की धूप कम से कम आधा से पौन घंटे यानी 30 से 45 मिनट अपने शरीर में लें, और इसी वक्त हम कम से कम 20 मिनट तक उज्जयी प्राणायाम करें। इससे हमारा जो थायराइड ग्लैंड होता है वो मजबूत होता है। और उज्जयी प्राणायाम सुबह आपको गुनगुनी धूप में बैठकर तो करना ही है, इसके अलावा दिन में दो बार और करना है, या तो अपना डिनर या लंच करने के आधा घंटे पहले, और अगर आप कभी भूल जाएं तो लंच या डिनर करने के दो घंटे के बाद भी आप इसे कर सकते हैं। इससे आपकी थायराइड ग्लैंड जो है वो मजबूत होगी और हार्मोन चक्र का बैलेंस बनेगा। अब बात करते हैं diet थेरेपी की। तो जिन लोगों में थायराइड की समस्या है उन्हें क्रूसीफेरस फैमिली के वेजिटेबल्स यानी कैबेज फैमिली के वेजिटेबल्स यानी फूल गोभी, बंद गोभी, गांठ गोभी, शलगम और ब्रोकली का सेवन नहीं करना चाहिए। इसके अलावा उन्हें और एक चीज़ ध्यान में रखनी चाहिए कि उन्हें सोयाबीन का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, चाय कॉफ़ी का इस्तेमाल भी कम करना चाहिए। इसके साथ ही उन्हें यह ध्यान में रखना चाहिए कि बाज़ार के प्रोसेस्ड और रिफाइंड जो फूड होते हैं जैसे bread, biscuit, cake, pizza, burger, इसके सेवन से उन्हें बचना चाहिए तो बेहतर होगा। इसके अलावा अगर आपको अपने थायराइड का रिवर्सल फास्ट करना है तो आपको गेहूं और दूध और दूध से बनी चीज़ों के उपयोग को कुछ महीने तक स्थगित कर देना चाहिए। याद रखिए कि हर बीमारी के इलाज के लिए सबसे बड़ा डॉक्टर जो है वो हमारे शरीर के अंदर बैठा है। हमें ज़रूरत है कि इसे हम पहचानें और इस पर विश्वास करें।
तो खाने पीने में यानी diet थेरेपी में अगला नंबर आता है राजमा और छोले और इस तरह के दूसरे बीन्स का, जो वाटर प्रूवर फूड होते हैं, इसलिए हमें इसके सेवन से बचना चाहिए। इसके अलावा जो पॉलिश्ड चमकदार राइस होता है हमारा, प्रोसेस्ड राइस होता है, उसके सेवन से भी हमें बचना चाहिए। हमें अगर राइस खाना है तो हमें अनपॉलिश्ड राइस खाना चाहिए। इसके अलावा हमें रोटी के लिए, क्योंकि हमने वीट बंद किया हुआ है, गेहूं बंद किया हुआ है, तो हमें मिलेट्स जैसे ज्वार, बाजरा, रागी, जौ, इसका सेवन करना चाहिए। और एक बात ध्यान में रखने की है कि हमें एक बार में एक ही अनाज खाना चाहिए, यानी या तो रोटी सब्ज़ी या दाल चावल सब्ज़ी।
थायराइड के पेशेंट्स को जो अपना अनाज है उसमें परिवर्तन के साथ साथ अपने नमक में भी परिवर्तन करना चाहिए। जो सी सॉल्ट या समुद्री नमक पिसा हुआ हम प्रतिदिन अपने खाने में उपयोग करते हैं, उसे तत्काल बदल कर आप रॉक सॉल्ट या डल्ले वाला नमक जो रहता है या शुद्ध सेंधा नमक, उसका इस्तेमाल शुरू कर दें तो आपको थायराइड के रिवर्सल में बहुत स्पीड मिल जाती है, बहुत तेज़ गति से थायराइड सुधरने लगता है।
थायराइड के रिवर्सल के लिए आइए अब बात करते हैं वेजिटेबल्स की और नट्स की। तो वेजिटेबल्स में सबसे पहले हमें थायराइड के जो डिजीज़ के मरीज़ हैं उनको सबसे पहले सुबह उठते साथ जो पहली चीज़ करनी चाहिए वह है रखिया यानी ऐश गॉर्ड का जूस, और अगर यह ना मिले तो एक ग्लास भर के नारियल पानी या कोकोनट वाटर। इसके अलावा एक जूस जो बहुत अहम है डायबिट आपके थायराइड की चिकित्सा में, वो होता है खीरा, धनिया और आंवला का जूस, जिसे एक ग्लास हमें सुबह और एक गिलास शाम को ज़रूर पीना चाहिए। अब वह कौन सा नट्स है जो आपके लिए थायराइड के रिवर्सल में बहुत उपयोगी साबित होता है? वह नट है अखरोट या वॉलनट। इसे हमें एक हैंडफुल यानी एक मुट्ठी रात को पानी में भिगा देना चाहिए, सोक कर देना चाहिए और दूसरे दिन दिन भर इसका सेवन करना चाहिए। क्योंकि यह अखरोट के आकार का ही होता है, ध्यान रखिए थायराइड आपका, इसलिए ईश्वर ने आपको ये नेचुरली प्रदान किया है कि यह थायराइड के डिजीज़ के रिवर्सल में आपकी मदद करेगा। यकीन मानिए कि अगर आपने नियमित रूप से धूप ली, उज्जयी प्राणायाम प्रतिदिन दिन में तीन बार किया और अपने डाइट को बेहतरीन तरीके से कंट्रोल करके, जैसा हमने बताया है, अपने मेटाबॉलिज्म को सुधार लिया, तो थायराइड की जो डिजीज़ है वह आपके शरीर में बहुत ज़्यादा दिन नहीं रहेगी, इसका रिवर्सल हो जाएगा। हमें उम्मीद है कि अन्य वीडियोस की तरह आपको ये वीडियो भी काफ़ी पसंद आया होगा। हमारे जो अन्य वीडियोस हैं उनके डिस्क्रिप्शन में लिंक हमने दे रखे हैं और आपसे उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को भी आप अधिक से अधिक संख्या में लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करेंगे। Thanks for watching.